तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। तो आज हमारे पास है सैमसंग गैलेक्सी ए ट्वेंटी और आज हम इसमें pubg और bgmi दोनों का टेस्ट एक साथ करने वाले हैं। मैं इसमें पहले भी एक साल तक pubg खेल चुका हूं और अभी bgmi आपको पता है ऑफिशियल रिलीज़ हो चुकी है और साथ में ही आपको इसमें android eleven और U I three point one का अपडेट आपको देखने को मिला था। मैं आपको अगर सेटिंग्स दिखाऊँ इसमें अबाउट फ़ोन, तो आप देख ही सकते हैं मैंने android eleven और U I three point one पे अपना जो फ़ोन है वो अपग्रेड कर लिया है। तो देखते हैं अपग्रेड करने के बाद इसकी परफॉर्मेंस क्या रहती है और pubg और bgmi दोनों में से किसकी परफॉर्मेंस इस फ़ोन में ज़्यादा स्मूथ रहती है। तो जिन लोगों ने भी android eleven पे अपडेट किया है उनको एक चीज़ नोटिस हुई होगी, अगर आप कोई भी गेम लॉन्च करते हो तो डायरेक्टली ओपन हो जाती है, कोई ब्लैक स्क्रीन बीच में नहीं आती है। फॉर एग्जांपल के लिए अगर मैं pubg मोबाइल ओपन करूँ तो डायरेक्ट आपको यार टेंसेंट का लोगो देखने को मिलता है। पहले क्या होता था, पहले एक ब्लैक स्क्रीन आती थी तीन या चार सेकंड के लिए, उसके बाद ये लोगो देखने को मिलता था। लेकिन अब डायरेक्टली हो क्या रहा है कि जो लोगो है वो डायरेक्टली ओपन हो रहा है, कोई भी ब्लैक स्क्रीन आपको बीच में देखने को नहीं मिलती है। इसके यू आई को और ऑप्टिमाइज़ किया गया है ताकि आपको गेम ओपनिंग में थोड़ा कम टाइम ही ले। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो चैनल सब्सक्राइब भी कर लेना, साथ में इस वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं। दोनों ही गेम्स में pubg हो या bgmi हमको सेम ग्राफिक्स ये प्रोवाइड करता है। इसमें हम हाई पे थर्टी एफ पी एस पे खेल सकते हैं जो इसकी मैक्स सेटिंग है, लेकिन जो इसकी बेस्ट सेटिंग होती है वह स्मूथ पे थर्टी एफ पी एस होती है। तो मैं इसमें दोनों में सेम सेटिंग्स में ही खेल रहा हूँ, स्मूथ में थर्टी एफ पी एस यानी स्मूथ में हाई। और गेम खेलते टाइम मेरे को एक चीज़ एक्सपीरियंस हो रही है, जो bgmi है pubg के कंपेयर में ज़्यादा स्मूथ वर्क कर रही है सैमसंग के डिवाइस में, लेकिन ये अपोजिट हो रहा है बाकी डिवाइस के कंपेयर में। आपको बहुत सारी न्यूज़ देखने को ऐसे मिल जाएगी जहाँ पे ये क्लेम किया जा रहा है जो bgmi है बहुत ज़्यादा लैग हो रही है। मैंने भी इस टॉपिक पे वीडियो बना रखी है। रियलमी सिक्स में जो pubg है मेरा वो सिक्सटी एफ पी एस में वर्क करता था, लेकिन bgmi आने के बाद वो थर्टी से फोर्टी एफ पी एस ही मेरे को दे पाता है। तो लैग तो हो रही है, लेकिन सैमसंग के फ़ोन में इसका रिवर्स हो रहा है। सैमसंग के फ़ोन में मेरे को ज़्यादा स्मूथ फील हो रहा है B G M I as compare to PUBG mobile. आप गेम प्ले देख ही सकते हैं, ज़्यादा स्मूथ जो मेरे मूवमेंट हो रही है वो bgmi में हो रही है और टच रिस्पॉन्स भी काफ़ी अच्छा है। लेकिन pubg में आप देख ही सकते हैं टच रिस्पॉन्स भी इतना बढ़िया नहीं है। तो काफ़ी बार तो मैं टच करता हूँ और स्क्रीन रिस्पॉन्स करती ही नहीं है। आप दोनों में क्लियर डिफरेंस देख सकते हो। इसका एक ही मीनिंग हो सकता है, जो bgmi है वो सैमसंग के फ़ोन्स के लिए ज़्यादा अच्छे से ऑप्टिमाइज़ की गई है as compare to Realme, Oppo या वीवो। आप किसी का भी फ़ोन ले सकते हो। तो bgmi इसमें काफ़ी स्मूथ चल ही रही है और साथ में इसका टेम्परेचर भी इतना इंक्रीज़ नहीं हो रहा है। पहले भी इसका टेम्परेचर ज़्यादा इंक्रीज़ नहीं होता था, लेकिन अब थोड़ा और कम हो गया है, यानी यानी ऑप्टिमाइजेशन जो है वो android eleven के आने के बाद और भी इंक्रीज़ हो गई है। तो इस वीडियो में इतना ही था। मैं आपको बस एक कंपेयर करके दिखा रहा था कि bgmi, pubg और दोनों में से ज़्यादा स्मूथ कौन चलती है सैमसंग ए ट्वेंटी में, और इसमें विनर निकलता है bgmi जो काफ़ी स्मूथ चल रहा है। आप खुद भी ट्राई कर सकते हैं, pubg के कंपेयर में काफ़ी स्मूथ ये वर्क कर रहा है android eleven के अपडेट के बाद। तो इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब भी कर लेना और साथ ही samsung galaxy A twenty से रिलेटेड मैं काफ़ी सारी वीडियोस बनाने वाला हूँ फ्यूचर में। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ वीडियो को लाइक भी कर देना। Thank you.